नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 50 इयर्स है और ये विदेश में रह रहे हैं और भारतीय का भारतीय व्यक्ति है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां यहाँ से थोड़ी सी भी ऊपर हो तो ऐसे लोगों को मैं समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। और ये जीवन भर का प्रॉब्लम है और इसका कोई उपाय भी नहीं। ये पाम कंप्लीट स्क्वायरिश है, बहुत मेहनती होते हैं ऐसे लोग और अपने जीवन को मेहनत करके सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे और पैडिंग भी अच्छी है अंगूठे में, यानी मांसल भी है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व भी होता है। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है, व्यक्ति में धार्मिक भावना शो करती है ये। सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव होता है, जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेती है ये लोग। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक आसानी से पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। यहाँ पर जब निर्दोष रूप से ऐसे थोड़ी सी भी घुमाव लेती है लाइन, तो ऐसे लोगों को जो जीवन साथी है वो अट्रैक्टिव मिलता है। हल्की सी निर्दोष रूप से मुड़नी चाहिए और ये हंड्रेड परसेंट फल देती है, हंड्रेड परसेंट। एक लाइन, दो लाइन और यहाँ पर एक एपेक्स साइन भी बन रही है, ये भी पर्वत के गुण को बढ़ाती है। हाँ, ये मैं ये नहीं कहूँगा कि भूत पर्वत बहुत ज़्यादा अच्छा है, मध्यम टाइप का है, तो मध्यम सुंदरता होगी व्यक्ति की। यहाँ पर इनके हाथ में यस साइन नज़र नहीं आ रही है, हो सकता है इंक में कोई दब गई हो तो, पर फोटोग्राफ में नज़र नहीं आ रही। अब इनके हाथ में तीन चार फिश साइन है, उसकी तरफ लेकर चलता हूँ मैं। ये देखिए, एक तो यहाँ पर बनी हुई है, छोटी है, बहुत बड़ी नहीं है। एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर भी है। ये थोड़ी सी व्यवस्थित है और पाँच छः एम एम की होगी।
फिर एक यहाँ बनी हुई है, ये भी पाँच एम एम की है और तीन चार एम एम की एक यहाँ पर भी है। हाँ, बहुत ज़्यादा बड़ी साइन तो इनके हाथ में दिख नहीं रही है, पर ये भी कहीं ना कहीं से पैसा व्यक्ति के जीवन में झोली में डालती रहती है। यहाँ विद्या रेखा बनी है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं। और जैसे जैसे उम्र ज़्यादा बढ़ेगी वैसे वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। यहाँ पर स्क्वायर साइनें दिख रही है, ये व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद दिलाती है और <clears throat> कंटिन्यू फेट लाइन है तो जीवन में पैसा आते रहेगा। हाँ, अप डाउन जो दिख रहा है वो मैं जब फेट लाइन के क्लोजअप पर आऊँगा तब दिखाऊंगा। एक लाइन जुपिटर की ओर जा रही तो व्यक्ति को चार लाभ देती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और चौथा चाहे व्यक्ति जॉब भी करे या खुद का भी बिजनेस करे बड़े स्तर का करता है। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। एक लाइन, दो लाइन और यहाँ पर एक स्क्वायर साइन भी बन रही है। ये स्क्वायर साइन का मतलब है बत्तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी अगर पहले बना हो तो, बत्तीस के पहले अगर ये स्क्वायर होता है तो कोई ना कोई प्रॉपर्टी बत्तीस के पहले आती है जीवन में और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। और एक स्क्वायर यहाँ पर भी दिख रहा है, तीन चार पाँच। ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट करवाती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी और धार्मिकता। अब ये लाइन होकर इनके जीवन साथी से मुझे जानकारी मिली कि इनको palmistry में इंटरेस्ट नहीं है, पर ये लाइनें व्यक्ति को इंटरेस्ट दिलाती है, ये गारंटी है। आज नहीं होगा तो कल हो जाएगा, इस तरह की स्थिति है।
और कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस और ख़राब समय भी आए तो नीचे व्यक्ति गिरता नहीं, ये इनकी खासियत रहती है। जब मंगल उभार हो तो शरीर में ऊर्जा तो भरपूर रहती है, भरपूर ऊर्जा रहती है, पर जवानी और टीनेज में अपशब्द बोलने की भी आदत होती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कम जरूर होती है, पर एकदम निकलती नहीं। और सेकंड चीज, जब हाथ पैर नहीं चलते उस समय पे भी ये लोग ज़्यादा अपशब्दों का प्रयोग करते हैं। भारी मंगल बहुत ज़्यादा उभार पर है। ऐसे लोग जब किसी से मिलते, एनर्जी के साथ मिलते, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। इनके जीवन में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव तो नहीं है। और ये जो सीधी लाइनें होती है, कोई कोर्ट केस भी हो जाए तो इनको सफलता मिलती है। सबसे सुंदर पार्ट अगर इनका हो तो चंद्र पर्वत। ऐसे लोग बहुत अच्छे परचेसर होते हैं। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, विदेश से संबंध आता है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। हाँ, फिश साइन वाला हाथ है तो मनी ट्रायंगल तो इतना बड़ा नहीं है तो पर फिश साइन वालों को न भी हो तो चल जाता है। शुक्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है, तो कपड़े अच्छे पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरी लाइफ का शौक और उसे पूरा भी करते हैं। अब इनकी हृदय रेखा पर चलते हैं। हृदय रेखा में देखिए, एक रेखा ये जुपिटर की ओर जाती है, ये हृदय रेखा, और यहाँ से इनका माइंड चेंज हुआ होगा एज ऑफ 31 के आसपास। पैसे की तरफ झुकाव बढ़ गया होगा, कामुक भावना बढ़ गई होगी और कभी-कभी फिजिकल यानी हाथ पैर उठाना, ये तीन लक्षण इनमें पाए जाते हैं। और ये जो लाइन है ये सेवाभावी स्वभाव की ओर इशारा जाता है। मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देते हैं और वो पैसा वापस नहीं आता। और ये लाइन है, फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन भी यहाँ से चल रही है, ये दो पार्टों में चल रही है, ऐसे ऐसे चल रही है। और यहाँ पर एक ब्रेक है, पर इसकी एज मैं नहीं निकाल पा रहा हूँ। ये लगभग उस समय 18 से 19 के आसपास कोई ऐसी घटना घटी होगी, उसके बाद थोड़े से सीरियस बने होंगे, पर मुझे नहीं लगता, क्योंकि यहाँ पर भी एक ब्रेक है, इसके बाद यहाँ पर एक ब्रेक है, और ये ब्रेक लगभग थर्टी थ्री या थर्टी फोर के आसपास कोई ऐसी घटना घटी होगी, उसके बाद जीवन के प्रति सीरियस बने होंगे। तब तक इत, इतने सीरियस नहीं होता व्यक्ति जीवन में। माइंड लाइन के पहले ब्रेक होता उसके पहले। और ये भी एक तरह से राहु रेखा जैसा ही काम करता है। उस समय हमारी मानसिक स्थिति बहुत ख़राब होती है, बहुत दबाव आता है, कोई ना कोई ऐसी घटना घटती है जिसके कारण हम त्रस्त रहते हैं और उसके बाद माइंड लाइन सीधी है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब जीवन रेखा पर चले तो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव तो इनके जीवन में नहीं है। एक 27 में बड़ी राहु रेखा काटती हुई दिख रही है। उसके बाद 29 में इस रेखा ने शादी कराई। उसके बाद 33 में एक राहु रेखा आई, एक 36 में राहु रेखा आई। इस पीरियड में कोई ना कोई प्रॉब्लम आया होगा इनको जीवन में। 41 में एक राहु रेखा आई और नियर एंड डियरर की डेथ शो हो रही है अगर ये लाइन नीचे जा रही है तो। 45 में भी एक राहु रेखा है, 47 में भी एक राहु रेखा है और एक छोटी सी राहु रेखा 49 में भी है। मैं वापस कहीं ब्रेक तो नहीं हो गया। एक 27 का ये कट, उसके बाद ये मैरिज लाइन, फिर 33, 36, 41 और ये लाइन नीचे जाती होगी तो नियर एंड डियरर की डेथ। उसके बाद 41 के बाद 45, 47, 49 और इसी पीरियड में 51 के आसपास एक बहुत बड़ा ऑफशूट है और यहाँ पर छोटी सी राहु रेखा भी है। फिर 54 और 57 और उसके बाद 64 में प्रोग्रेस लाइन, 70 में प्रोग्रेस लाइन प्लस यात्रा और नियर एंड डियरर की डेथ। उसके बाद 73 में एक प्रोग्रेस लाइन और यहाँ पर भी एक नियर एंड डियरर की डेथ। बहुत ज़्यादा हैवी राहु रेखाएं नहीं है, पर मनी ट्रायंगल छोटा होने के कारण जब भी राहु रेखा आई होगी थोड़ा ज़्यादा ही लेकर जाती है। पर ये जिस कंट्री में रह रहे वहाँ राहु रेखाओं का असर भी कम होता है, हमारे भारत के मुकाबले काफ़ी कम उसका असर होता है। तो ये भी एक सच्चाई है। अब इनके कट देखे तो ये कट लगा होगा इनको जीवन में लगभग 27 के आसपास, कोई ना कोई पारिवारिक खर्चा आया होगा।
उसके बाद थर्टी थ्री में, उसके बाद ये इन्वेस्टमेंट हुआ होगा फोर्टी वन के आसपास, फोर्टी फोर के आसपास या फोर्टी थ्री के आसपास और इन्वेस्टमेंट हुआ होगा। और एक कट इनको ये परेशान करेगा, ये एज ऑफ फिफ्टी थ्री में, और एक कट इनको लगेगा एज ऑफ फिफ्टी नाइन में और ये सिक्सटी वन में। बस इतने कट इनको आगे चलकर परेशान करेंगे। ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, इन्वेस्टमेंट से इनकम आती है। अब इनकी फेट लाइन पर चलते हैं। फेट लाइन पर ऐसा कोई मेजर उतार चढ़ाव यहाँ तक नहीं है। 53 तक इनके हाथ में इतना मेजर उतार चढ़ाव नहीं है। पर ये कट के बाद ये लगभग अभी जो काम करते होंगे वो उसे स्टॉप कर देंगे या स्लो हो जाएगा, और उसके पहले ही कोई ना कोई नया कार्य किया होगा, उससे इनकम होगी। पर ये दो तीन साल इनको थोड़ी सी कम इनकम होगी। हाँ, ये सशक्त लाइन होगी तो बात अलग है, तो इनकम में कोई ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। ये एक लाइन है, पर ये लाइन तो कमज़ोर पड़ रही है इस कट के बाद। ये जो लाइन है शुरुआत से जो काम करते होंगे वो तो 53 के आसपास लगभग स्टॉप कर देंगे, और ये लाइन इनको इनकम देगी। फिर एक लाइन और डेवलप होगी यहाँ से, और ये 56 से इनको बहुत ज़्यादा इनकम देगी ये लाइन। और एक लाइन और यहाँ से डेवलप होगी जो 58 से इनको ज़्यादा इनकम देगी। ये दो तीन साल अगर कम भी रहा इनकम तो थोड़ा सा कम रहेगा, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। पर उसके बाद वापस इनका समय अच्छा आता हुआ दिख रहा है। हाँ, धन रेखा अति उत्तम है, कोई ऐसा माइनस पॉइंट, बहुत ज़्यादा माइनस पॉइंट इस धन रेखा पर नहीं है। कहीं फूली हो या कोई हो, छोटी मोटी राहु रेखाएं आई होगी उस समय कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।